नमस्कार फ्रेंड्स, आप सभी का एक बार फिर से एजुकेशनल चैनल में स्वागत है। और आज की वीडियो में हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के ऊपर डिस्कस कर रहे हैं, क्योंकि ये क्वेश्चन मैक्सिमम बार पूछा जाता रहता है जो नेट के फ्रेशर एस्पिरेंट्स रहते हैं उनके द्वारा। और क्वेश्चन पूछा जाता है कि अगर हम फाइनल ईयर में हैं, पीजी हम कर रहे हैं और अंतिम वर्ष में हैं और नेट जेआरएफ एग्ज़ाम में बैठते हैं और नेट जेआरएफ का एग्ज़ाम क्वालिफाई कर जाते हैं, क्रैक कर जाते हैं, तो कितना समय यूजीसी हमें देता है अपना कोर्स कंप्लीट कर लेने के लिए। तो हम आपको बता दें जो अभी करंट रूल है उसके अकॉर्डिंग जिस दिन से आपका नेट जेआरएफ का रिजल्ट डिक्लेयर होता है उस दिन से दो ईयर का, दो वर्ष का टाइम दिया जाता है कि दो वर्ष के अंदर आपको फाइनल सर्टिफिकेट ला लेना है, आपका फाइनल मार्क्स जो है, परसेंटेज जो है वो आ जाना है आपके कैटेगरी के अनुसार। जो मिनिमम रिक्वायरमेंट बताया गया था उसको आपका सर्टिफिकेट, आपका मार्क्स अगर पूरा करता है तो आपको क्वालिफाई माना जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर ऐसा नहीं होता है, दो साल के अंदर आपका सर्टिफिकेट फाइनल रिजल्ट नहीं आता है, ठीक है, तो आपको क्या कर दिया जाएगा, आपको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा, आपको अयोग्य घोषित कर दिया जाएगा नेट जेआरएफ के सर्टिफिकेट से, ठीक है। यानी कि आप नेट जेआरएफ एग्जाम जो क्वालिफाई किए हैं वहाँ से आपको ख़त्म कर दिया जाएगा, यानी कि आप क्वालिफाई नहीं हैं ये कह दिया जाएगा। तो ये चीज़ आपको याद रखना है। और अगर आप दिल से नेट जेआरएफ के एग्ज़ाम का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो हर आपको रूल जो है, नियम कानून है, इसको जान लेना चाहिए पहले ही, क्योंकि अगर खिलाड़ी आपको बेहतर बनना है तो खेल खेलने के पहले आपको उस खेल का संपूर्ण नियम जान लेना चाहिए। ओके, तो चलिए आज की वीडियो में इतना ही, और जब तक कि नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट अपडेट नहीं लाते हैं तब तक के लिए thanks for watching educational channel, और आपका दिन बहुत बहुत शुभ हो।